प्रिय व्यूअर्स, ये SANSKRITI IAS यूट्यूब चैनल का PT think and solve programme है। इस प्रोग्राम के अंतर्गत प्रत्येक दिन UPSC और स्टेट पीसीएस से संबंधित पांच प्रश्न व्याख्या सहित उत्तर के साथ दिए जाएंगे। हमें आशा है कि ये प्रोग्राम आपकी तैयारी में मददगार साबित होगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज के अपने प्रश्नों को। पूर्वी घाट के पूर्वी छोर पर स्थित इस बायोस्फीयर रिजर्व का नाम रेशम कपास के नाम पर रखा गया है। इसे 22 जून उन्नीस सौ चौरानवे को भारत सरकार द्वारा बायोस्फीयर रिजर्व घोषित किया गया था। यह एक दावानल प्रवण क्षेत्र है। यह है A Simlipal, B Seshachalam, C Nokrek, D Nilgiri. सही उत्तर है ऑप्शन ए सिमलीपाल, जिसका नाम सिमुल के पेड़ से लिया गया है। यह एक राष्ट्रीय उद्यान व बाघ अभ्यारण्य है। यह ओडिशा के मयूरभंज जिले के उत्तरी भाग में अवस्थित है। 22 जून उन्नीस सौ चौरानवे को पूर्वी घाट के पूर्वी छोर पर स्थित सिमलीपाल व आसपास के पाँच हजार पाँच सौ उनहत्तर वर्ग किलोमीटर क्षेत्र को भारत सरकार द्वारा बायोस्फीयर रिजर्व घोषित किया गया था। सिमलीपाल में ऑर्किड की चौरानवे तथा अन्य पौधों की लगभग तीन हजार प्रजातियां पाई जाती हैं। उभयचरों की लगभग बारह प्रजातियां, सरीसृपों की उनतीस प्रजातियां, पक्षियों की दो सौ चौसठ प्रजातियां तथा स्तनधारियों की बयालीस प्रजातियां भी इस क्षेत्र में पाई जाती हैं, जो सिमलीपाल की समृद्ध जैव विविधता को दर्शाता है। साल यहाँ पाए जाने वाला प्रमुख वृक्ष है। बढ़ते हैं अपने दूसरे प्रश्न की ओर। नीचे दो कथन दिए गए हैं, जिनमें से एक कथन को ए तथा दूसरे को कारण आर कहा गया है। कथन ए, सिमलीपाल बायोस्फीयर रिजर्व दावानल प्रवण क्षेत्र है। कारण आर, उड़ीसा के मयूरभंज क्षेत्र के ग्रामीण महुआ के फूलों को इकट्ठा करने से पूर्व प्रायः सूखे पत्तों को एकत्रित कर उनमें आग लगा देते हैं। इन फूलों को उपयोग नशीले पेय पदार्थ के निर्माण में किया जाता है। नीचे दिए गए कूट में से सही उत्तर का चयन कीजिए। कूट ए, ए और आर दोनों सही है तथा आर ए की सही व्याख्या करता है। बी, ए तथा आर दोनों सही है और आर ए की सही व्याख्या नहीं करता है। सी, ए सही है किंतु आर गलत है। डी, ए गलत है किंतु आर सही है। सही उत्तर है ऑप्शन ए। ओडिशा के मयूरभंज क्षेत्र के ग्रामीण महुआ के फूलों को इकट्ठा करने से पूर्व प्रायः सूखे पत्तों को एकत्रित कर उनमें आग लगा देते हैं। इस वजह से और अन्य कारणों से अक्सर सिमलीपाल तथा आसपास के क्षेत्रों में दावानल की घटनाएं देखी जाती हैं। इन फूलों का उपयोग नशीले पेय के निर्माण में किया जाता है।
बढ़ते हैं अपने तीसरे प्रश्न की ओर। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, हाल ही में हरियाणा सरकार द्वारा राज्य स्थानीय उम्मीदवार रोजगार अधिनियम 2020 अधिसूचित किया गया है। दूसरा, इस अधिनियम के अनुसार निजी क्षेत्र को पचास हजार रूपए प्रति माह या उससे कम वेतन वाले सभी पदों पर 50% स्थानीय लोगों की नियुक्ति करनी होगी। तीसरा, स्थानीय क्षेत्र से तात्पर्य राज्य में जन्म लेने वाले या विगत पाँच वर्ष से यहाँ रह रहे लोगों से है। उपरोक्त में से कौन से कथन सही है? ए केवल एक और तीन, बी केवल दो और तीन, सी केवल एक और दो, डी उपरोक्त सभी। सही उत्तर है ऑप्शन ए। हाल ही में हरियाणा राज्य स्थानीय उम्मीदवार रोजगार अधिनियम 2020 को अधिसूचित किया गया है। इससे आर्थिक रिकवरी सहित कई अन्य चिंताएं पैदा हो गई हैं। साथ ही इसमें निजी क्षेत्र के रोजगार में आरक्षण नीति अपनाने की बहस को पुनर्जीवित कर दिया है। इस अधिनियम के अनुसार निजी क्षेत्र को पचास हजार रूपए प्रति माह या उससे कम वेतन वाले पदों पर पिछहत्तर प्रतिशत स्थानीय लोगों की नियुक्ति करनी होगी। यहाँ स्थानीय से तात्पर्य राज्य में जन्म लेने वाले या विगत पाँच वर्षों से वहां रह रहे लोगों से है। दस से अधिक कर्मचारियों वाली सभी कंपनियों, सीमित दायित्व भागीदारी, ट्रस्ट सोसाइटी तथा साझेदारी फर्मों को इन नियमों का पालन करना होगा। साथ ही नए नियम जिला प्रशासन को 24 घंटे की पूर्व नोटिस के साथ निरीक्षण का अधिकार देते हैं। बढ़ते हैं अपने चौथे प्रश्न की ओर। निम्नलिखित देशों पर विचार करें। पहला अजरबैजान, दूसरा बहरीन, तीसरा अंगोला, चौथा मलेशिया, पांचवा मैक्सिको, छठा रूस, सातवां दक्षिण सूडान। उपरोक्त में से कौन सा देश ओपेक प्लस का हिस्सा नहीं है? ए केवल दो, बी केवल दो और चार, सी केवल चार और पांच, डी केवल तीन। सही उत्तर है ऑप्शन डी। कच्चे तेल का निर्यात करने वाले गैर ओपेक देश के समूह को ओपेक प्लस कहते हैं। इसमें अजरबैजान, बहरीन, ब्रुनेई, कजाकिस्तान और मलेशिया के साथ साथ मैक्सिको, ओमान, रूस और दक्षिण सूडान तथा सूडान शामिल हैं, जबकि अंगोला ओपेक समूह का हिस्सा है। बढ़ते हैं अपने अंतिम प्रश्न की ओर। सॉलिड फ्यूल डक्टेड रैमजेट प्रौद्योगिकी का संबंध में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है? ए, यह होलोपोर्टेशन तकनीक का विकल्प है। बी, यह लंबी दूरी की हवा से हवा में मार करने वाली मिसाइल के विकास में सहायक तकनीक है। सी, यह कम लागत पर अधिक तेजी से प्रिंटिंग की एक तकनीक है। डी, यह इलेक्ट्रिक वाहनों में हाइड्रोजन के प्रयोग को सरल बनाने की तकनीक है। सही उत्तर है ऑप्शन बी। रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन ने एकीकृत परीक्षण रेंज चांदीपुर से सॉलिड फ्यूल डक्टेड रैमजेट प्रौद्योगिकी पर आधारित फ्लाइट टेस्ट का सफल परीक्षण किया है। ठोस ईंधन आधारित डक्टेड रैमजेट तकनीक के सफल प्रदर्शन से डीआरडीओ लंबी दूरी की हवा से हवा में मार करने वाली मिसाइलें विकसित कर पाएगा।